नमस्कार आदाब, मैं आनूप सोनी क्राइम पिट्रोल सतर के ब्लैक हेडलाइन्स अध्याय के आज के एपिसोड में आप सब कर स्वागत करता हूँ जब भी हमारी सोच सच से जुड़ी हुई होती है तब शायद हम एक सुलजी हुई सिंदगी जी रहे होते हैं लेकिन हर इंसानी मन का एक अलग संसार होता है जिसमें वो अपनी सोच का एक ऐसा ताना बाना बुन लेता है जिसमें चाहे जितना भी जूटापन क्यों ना हो उसके लिए वही सच होता है ये केस एक ऐसे ही अचरत से जुड़ा था और इस केस में जो जो सामने आने आने वाला था वो इतना अचंभित कर देने वाला था कि इस केस से जुड़ी खबरें लगभग हर अखबार की फ्रंट पेज हेडलाइन बन जाने वाली थी Sanjita मैं तीन महिने से उसाइपर काम कर रहा था उस राथ और ने मेरी आप का क्रेडिड ले लिया और तुम्हें कुछ भी नहीं किया है राथ होड के आगे मेरी कोई को सुनने वाला था क्या और गल्ती तुम्हारी भी तो है तुम्हें वो प्रेजेंटेशन मिस करनी नहीं चीए थी कंपनी के सारे प्रिस्टीजिस लोग थे वहाँ पर संजीता आई नो कि मेरा प्रेजेंटेशन में होना जरूरी था लेकिन मैं क्या करता मेरा अपने पैरेंट्स के साथ होना भी जरूरी था उस तरधोड के दर हिम्मत करती हुए उसको तो छोड़ू गा नहीं देख रहा तुम्हें मैंने तुम्हें अप्रिशीट किया तो य कोई अच्छे से जानता हूँ अगर बहुर जागा मूँ खोल दिया ना मैंने तो मुझे भी मूँ तोडना आता है तेरी जौब मेरे एसांता एक पट्टा है एक एक चुट्की में एक पट्टा उतारूँगा और दूसरी चुट्की में तुझे ब्लैक लिस करदूँगा कि ए ये का कर रहा है। मैं तेरी प्रेटेली करने जानों जा था ओड़ उसके बाद तुम arım से चुठगी बजाएगा तो भी उतरेगी और हाथ जोड कि घड़ायेगा ना तो भी तेरी प्रेट उतरेगी उसके बाद मेरे यह चुप ना यही तरे काम गएगा इव हरुआ दोटे हरुआएट Singa आपटे कि अपटे आपे कि अबसे में हो खड़े कर दे, मैं कर दो आधार को बार कि एा की लोगाली के सबस्टेट प्रिदर अब शुदी जा एक भी डिलए अब आएगी रॉनट पार्टी में अब आएगी रॉनक पार्टी में क्यों सिर्वाइद है इतना प्सेट क्यों है गर्षी थगा हुआ याज He's a busy man. Come on. But I'm not so busy that I can't give friends to him. This is the story. But Shrita, your timing is very good. If you have a P.B.D. credit card, then you have 30% discount. I'll give you food. First, you didn't wear my T-shirt. You can't wear T-shirt with friends. I'm not wearing T-shirt. I'm not wearing T-shirt. I'm wearing T-shirt. I don't have to wear T-shirt. Do you need T-shirt? Yes. If I can wear T-shirt, you can wear T-shirt. You can wear T-shirt. T-shirt. Stop. You can't tell me about T-shirt. Look at your eyes. You? Are you hiding her? She's a girl friend. I'm looking for T-shirt. NIMASH! You're going to be a fool. रहो तूप जिए शी लड़का फोन ही नहीं उठा रहा पतानी क्या-क्या चल रहा होगा इसके दिमाग में आज आपको मार्शय राज के कुछ ऐसे पाइटिंग असेंशल्स के बारे में बताने चाह रही है जिनसे आप तब से जिए तू लड़कों को गुपती है और फिर तू उनको हलाल करने के नए-नए तरीके सीखती है देख क्या रही है अपने बॉइफ्रेंड को बुलबा के पिटवाईगी मुझे महिंद्र मैंने तूमसे पहले भी कित्ती बार काई कि मेरा कोई बॉइफ्रेंड नहीं है ए पती हूँ मैं तेरी रगरक से वाकिफ हो समझी ना इसलिए ना मैंने अपने बैंक अकाउंट सबनी पॉलिसी सब जगह से तेरा नाम हठवा के किसी और को नोमी नी बनवा दी गया तुम्हें लगता है कि मैं मर्ड़ा करवाऊंगी तुम्हारा सर इसी गाड़ी में लाश मिली है गाड़ी की नंबर प्लेट हटा दी गई है और गाड़ी भी लॉक्ट है सरीद गई है सर यह दिख लाश को बड़े ही अजीब दन से पैक किया गया है गाड़ी कुलवाँ अजीब प्लेट सर यह दो जाड़ी आवड़ी आवड़ी अजीब आवड़ी आवड़ी आवडर सबस्क्राइब जाओ सर्फ गाड़ी में गाड़ी के वेपर्स मीए पर्ष नहीं है सिर्फ गाड़ी के फट्ष पर पानी के खाली बॉर्टल बड़ी है इस बंदी के नान तो कोई अईडिय है नहीं पर्स भग रहा है किलर चाहता नहीं होगा कि विक्टिम की को इडेंटिटी पता चले इसलिए परफसली गाड़ी के नंबर फ्लेट भी हटा दी और गाड़ी में कुछ भी ऐसा नहीं छोड़ा है जिससे विक्टिम को लेकर कोई लीड मिल से और इबा सर जिस तरह से टेप और पॉलिथिन लपेट के इस बंदी का मर्डर किया गया ऐसा लग रहा है कि किलर्स एक से जादा होंगे अगर किलर्स का इरादा इसके हाथ-पैर बानना ही था तो भी इसे टेप से ही क्यों बाना गया किसी और चीज से भी तो बना जा सकता था आई मिन रसी बगरा और अगर इसके साथ जबरदस्ती की गई है तो इसकी बाडी पर स्ट्रगल का निशान क्यों नहीं है जो कि होने चाहिए लाश की पहचान करना पुलिस के लिए मुश्किल नहीं था लेकिन इस केस की गुथी सुलजाना बेहद मुश्किल था क्योंकि इस अचंपित कर देने वाले क्राइम सीन को रचने वाला दिमाग पुलिस को घुमाने में खुद को माहिर समझता था परवत दिमाग था किसका उसका मकसद क्या था यह पता करना वाकई में चैलेंज था यह क्या है? अरे, सुन! इस पेंडराइव में मेरी महबबत का पैगाम है देख सरूर लेना परवाएव में आपकी था आपके आपके जाएव में आपकी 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 आपके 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 शुईदर तुम्हें पहले प्लैट करिजना चाहिए तो आई बापा को यहां मुंबई में लाना चाहते हो ना तो पहले घर ले लो, कार तो बाद में भी ले सकते हो तो कार लेने का आडिया फिर में ट्रॉप भी करतेता हो श्रीजर एक मिन रोल करना रात रोर सर पूछ रहे कि वो आप कब तर लेविक होगी तुम घॉए मैं खुद बाद कर लूगाँ तुम जा मैं खुद बात कर लोह ओ heroic हा बोलो, क्या बीड़ थैं? किसी लडगी की आवास सुनी मैंने वहारी गल्फ्रेंड है नई बाभा कली ही है मेरी तो क्या होआ? नई भाद रही गल्फ्रेंड नहीं हो सकती मा, आपके चली, चली आपके! मेरे जीवान मेरे बात करके लखाये तुने! बाबा, कमसे कम इतना तो लेहाद रखे? कि हार दुनियवालों के सामने उमनों को तमाशा ना बने? अरे मेरा तमाशा तो वही दिन बन गया था! यह दिन यह तेरी बस्षूरत मा, यह मेरे जिंदगी में आई! पत, उसके बाद पाइदा हुई तु! यह तुम दोनों के दोनों मेरे लिए पन होती हो, पन होती! मेरा बस चले ना, तो तुम दोनों को बाहर उड़ा के फेग दू! पत! मा, छोड़ क्यों नहीं देती हैंने? अब ही मैं अतना कमाल हैती हूँ कि तेरको अच्छे सरा आप सकती हूँ! मैठा, तेरी बाबा जैसे है, मेरे पती है, औरत का पती के विदा कुछ नहीं होता! पतनी की भी कुछ इजदात होती है मा, और तेरी ये पती वरता की अंदबक्ती है ना, हमें लेट हूँ भी! तुम तो कहती थे कि हमें कभी नेगडिव नहीं होना चाहिए? और तुम खोद अपने पापा को लेकर इतनी नेगडिव हो? मेरे बाबा उस काटेगरी में नहीं आते, उनका बस चले तो ना वो मेरी आई को जिंदा चोड़ेंगे और ना मुझे तो तो तुम्हें पुलीस के पास जाना चाहिए? इसे इतना लाइटली मत लो तुम? तुम पुलीस के पास गये? तुम्हें शक था ना कि कोई तुम्हारी जान ले सकता है? मेरी फिक्र मत करो, मैंने ऐसे पत्ते बिछा दिया है कि कोई मेरा बाल भी माका नहीं कर सकता सर, इसकी मौत दम धुतने की वजय से ही हुई, लेकिन मरने से पहले से बेहोश क्या गया था इसकी बॉड़ी में सदुटिव पे ट्रेसिस मिले हैं सदुटिवस? जी एक बार समझ में नहीं आ रहे है अगर किलर्स विक्टिम को बेहोश करके मानना चाहते थे तो फिर विक्टिम के हाग में टेप से बांध ही क्यों हो? हलो सर हाँ, बलो चेचीस नंबर से गाड़ी के ओनर का पता चला है यह गाड़ी किसी राजेश पई के नाम पर रजिस्टर्ड है क्या विक्टिम ही राजेश पई है? जी नहीं सर मैंने इसकी डीटेश निकलवा हिये, ये राजेश पई कोई और है राजेश पई कोई अनड़का कौन है? जिसके लाजस मिली इतेरी गाड़ी में? सर, वो मेरी गाड़ी नहीं है मैंने तो अपनी गाड़ी, बेल मैंने परे श्रिदर को बेजदीती तो यह लड़का कौन है सर यही तो लग जा श्रीदर इसको मैंने अपनी गाड़ी पीची थी रजेश जी गाड़ी तो अच्छी है लेकिन देट लाग सुबर वैल्यू नहीं है इसकी अरे क्या बात कर रहे हो एक महीने पहले एक पशेतर दे रहे थे भाई इसने कम में नहीं बेजूँगा चले काम करो राजीश जी श्रीदर भाई है अपना ना इसकी ना आपकी एक साथ में सवलाता ही करती है जैसे इसलिए मुझे पैसे दिये और मैंने डिलिवरी नोड इसको दे दिया था सर अगर आप चाहें तो मैं डुपलिकेट पेपर भी आपको दिखा सकता हूँ तो नकली पेपर तो ने पहले से वनुवागे रखे नहीं सर अगर आपको विश्वास नहीं होता तो आप शीदर के दोस्त निमर्शे पूछ लीजीए अभा इससे कोई फाइदा नहीं होने वाला मुझे नहीं लगता है कि जिनम में तेरे बाल वापस लोटेंगे भी दे तु अना बेटा माजे मतले समझा अना तेरे बाल अड़ा दूगा शीदर यही रहता था? जी सर पर सर शीदर तो गाउं गया होई काउं गया होई? जी सर लेकिन शीदर की लाश मिली है लाश? जी सर ये बात सही है कि शीदर ने राजीर से गाड़ी खरीदी थी लेकिन मैं सच में ही नहीं पता कि उसके साथ ये सब कैसे हो गया तुम लोगों ने शीदर को आगरी बार कब देखा था? चार देन पहले सर, जब वो गाउं जाने के लिए निकल गा था अबे तू इतनी रात को कहा जा रहा है जीदर? घर जा रहा हूँ पेरेंट से मिलने के लिए चार दिन पेले शीरिदर अपने गाउं के लिए निकला और चार दिन पेले शीरिदर का मडर हुआ जब शीरिदर अपने पहुचा तो उसके घरवलों ने तुम लोगों को फोन नहीं किया नहीं सर, उसके घरवलों से हमारी बात नहीं होती थी और नहीं हमारे पास उनका नंबर है इन चार दिन में तुमने भी शीरिदर को कोई कॉल नहीं किया नहीं सर, क्योंकि सर ने सपने भी नहीं सोचा था कि उसके साथ ये सब हो जाएगा जो पातों निरे यो तुम दोनों से बिसा? नहीं सर. काम क्या करता था शृरदर? सर वो गोर्डन अर्या इंफोटेग कंप्री में सौफ़फेर इंजिनियर था. शीरतर का कितिके साथ कोई लड़ा, जगला, दुष्वानी, कोई लड़की का चक्क, गल्फरंड बगना? नहीं. सर, ऐसा दो कुछ भी नहीं दा. शीरतर का नंबर दो में. जी सर. अजीस कम्रे में और रहे था था, वो कम्रा देखा। आए सर. श्रीदर अपने गाउं के लिए जा रहा था, तो साहिर सी बात अपने साथ कुछ समान भी लख कर गया हूँ? सर, जब वो गया था, उसके वास एक laptop bag था. सिर्फ एक laptop bag? कोई दूसरा bag, luggage bag बगर है लेका लिए अपने साथ? नहीं सर, वो उसका laptop bag बढ़ा था, वो सकता है उसमे कुछ कपड़े है. सर, मैंने श्रीदर का फोन शर्विलेंस पर डालने के लिए दिया तो पता चला कि उसका फोन अभी अक्टिव है. पहल जारी है लेकिन को उठानी रहा है. अब मैं होई इतना चार्मिंग, लड़कें तो इप्रास होई जाएंगी. पर शादी सोथ समझ के करना. आय शादी भी हो जाएगी, पहले घर तो खरीदनू. अच्छा, कोई घर देखा तुमने? कहां अभी कहां, अभी तो बस बजाटी बना रहा हूँ. 80 लाग का होम लोन में सकता है मुझे. लेकिन उसके लिए 10 पंदा लाग कैश तो हाथ मोना चाहिए न? काश, मैं तुम्हारी कोई मदद कर पा थी. पैसर की प्रॉलम नहीं है. एक बंदा है, जो 10 लाग भी आच पे दिय रहा है. बस कैश को वाइट करने का जगा डुणना पड़ेगा. देखो, जो भी करोगे न, अपने रूम मेट से बच्की करना. मैंने तो अपने बोस की हवाइँ होडा दी. रूम मेट्स तो मेरे आगे प्या दें. शृदर, एक मिनट. शृदर, आई के 20 मिस कॉल जाएं. पता नहीं, आज बाबाने क्या कर दिया होगा. तुझे अभी जाना होगा, मैं रखती हूँ. झाल, प्याओ. На याओ! प्याओ! तुप! ओ, ओ, मुझे तुम! चा करती है यह? आई? चा हुआ? चा करती है? आई? यह मुझे इतने फोन किया, मैंने फोन किया तो उठाया, क्यो नहीं? तेरे बापा उस औरत को गर ले आए क्या? तू चाल मेरे साथ चाल बाबा, यह सब क्या चल रहा है? आज से तिरे दूसरी माए, चला ताएपड ताएपड च्या बोल रहे हो यह सब? क्यो? तू किसी की दूसरी अवरत बनने को तयार हो सकती है तो तो तेरी मादुसरी अवरत नहीं बन सकते यह कैसी बक्वास वाली बाते कर रहे हो? सदा चलाग मत बन मने देखा है तेरे को आदमी के साथ? आपका पूरा दिमाग खराब हो गया बाबा अभी शर्मा बता? अच्छा क्या तोने खुद ही डूंड ले आपने लिए? जा, जा भाग जा उसके साथ वह से भी कुछ दूसरा मिलने ओना नहीं तेरे, जा सब शर्रीदर तीन चाथ दिन पहले तक ऑफिस आ रहा था फिर अचनक से उसने लीव ले लिए लीव लेने की वज़े क्या थी? यह तो बतायों को उसने? नहीं सर, उसने कुछ बताया नहीं यह ओफिस में कोई ऐसा है जिसके श्रीदर के सब कोई दुश्मन या जगडा हो जो इसकी इस तरह से जा लेना चाहता हूँ सर यहां तो इसा कोई नहीं है यह वस अप्राइड इंप्लाई सब उसे यह बात पसंद करते थे जिसके श्रीदर का फोफोन थोड़ी देर पहले तक मीरा रोड़ इरिया में अक्टिव था क्या ? उसकी अप भी आक्टिव है देस तरह से आपको इहराएनी हो एना हमें भी हो जरी है उस एरिया में इसा कोई है जिसके ऐसे श्रीदर की आना जनाहो नो एडिया सर्व श्रीधर के पेरेंट्स का फोन नूमर एड्रस तो होगा ये न आपके पास? ये सर्व एड्मिन में है रंजीदा ये सर्व सर् सर् सर्शीधर का मोबाईल अभी अभी दईसर में बंद हुआ है फिरहाले समझना मुश्किल है कि उसका मोबाईल ओन किस ने किया होगा ये जोगोई भी है इसका श्रीधर के मदर से लेना देना जरूर है हमने राजेश को अंदर किया है वो सकता है उसे बचाने के लिए कोई हमें बढ़काने की कोशिश कर रहा हूँ राजेश के एकलाफ कुछ मिला? सार राजेश ने कार ट्रांस्टर के जो पेपर्स दिखाई थी उसकोर श्रीधर के साइन तो है पर ये देखना पड़ेगा कि वो साइन असी है अनकली एक काम करो राजेश को जाने तो और नजर अक्षोस पर पता करो कि मडर से पहले राजेश ने कहीं से सर्डेटिफ्स खरीते थे क्या और वो टेप और पॉलिवेक्स भी जिनका श्रीधर के मडर में इस्तमान को आई श्रीधर के करवालों से कॉंट्रेक्ट किया श्रीधर के माने श्रीधर के मा को श्रीधर के बुलाएगा श्रीधर अम्हा दिनराज काम करोंगा तभी तो याँ कर ले पाऊँगा आपको और पापा को यह भी तबीका राने नए अँआ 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 अनिन्दिता जी हमें आपके बेटे श्रीधर के लाज है काड़ी में वह गाड़ी स्राजेश पई के नमपर रेस्टाड है और इसका कहना है कि उसने श्रीधर को ए गाड़ी बेची ली आपको जानती इस पारे में श्रीधर बोलतो रहा था कि वह निमेश और साठतक का कहना है कि उसी गाड़ी में पांच दिन पहले श्रीधर अपने गाउं के लिए निकला था आपसे मिलने आ रहा था अप जानती थी इस पारे में नहीं से श्रीधर के रूमेट्स जूट क्यों बोलेंगे वही राजेश पाई पुलिस की रडार पर था श्रीधर के आसपरोस ओफिस हर जगा श्रीधर से जुड़ी इंफरमेशन निकाली जाने लगी पर इस केस के कई ऐसे पहलू थे जो अभी तक अंच हुए थे सर में मांगता हूं कि मेरी और श्रीधर में अंग बंग थी पर इसका मतलब यह तो नहीं कि मैं उसको को नुकसाण को जाओंगा तो जूट क्यों बला हम से क्यो सराज श्रीधर अपने गाउं गया था सर वो तो सार्थक ने बोला था मुझे और मेरी इस बारे में श्रीधर से कोई बात ही राट तक क्यो जूट बोलेगा सर मैं जूट नहीं बोल रहा हूं स्रीधर मुझसे यही केके गया था कि वो अपने गाउं जा रहा है अबे श्रीधर का मर्डर हुआ है मर्डर अभी इसमें 13 के हाथ है वो बॉल सरश्मा मेरा कोई हाथ नहीं अब एकान मुझपे शक कर रहे श्रीधर और निमेश के अपस में ड़ूधी थी तयूकि तुस समय पहले श्रीदर निमेश के बाल भी अपशयादी थी क्या? श्रीधर निमेश के बाल उड़ा दिया इसलिए मेने तरहे शैंपू में हैर मुवल मिला दिया था नहीं कुछ कि ए ए तोरों क्या करा हूँ ए निमेश छोड़ दे सर उस दिन के बाद से निमेश बाद बाद बे बोलता था कि वो श्रीदर से ऐसा बदला लेगा कि वो कभी नहीं बोलेगा सर भोका मैंने गुच्से में बोल दिया था और इसका मतलब यह थोड़ी है कि मैं उसको मार हुआ यह सारता गुमार आपको सर और मैं दावे के साथ कह सबता हूँ कि श्रीदर गाउं गया ही नहीं हो का सार्थक नहीं किया कुछ नकुछ अच्छा बजेओ बजेए क्यों करेगा असतारता कैसा क्योंकि श्रीदर ने सार्थक से उसके कल्पर्ण चील दी थी कौन गल्फैर्ड? दृष्टि वो सारता को डिच कर रही थी और इसी बात से सार्थक श्रीदर से चीरता थो सर, द्रिस्टी बहुत ही फ्रेंग है, वो बस श्रीदर को सोते वे देख के उसे डराने की कोशिश कर रही थी दर गए ना तुम? Get up it's Sunday, don't waste a day, उठो! सर, निमेश की दिमाग में कचरा भरा हूँ, वो मुझे हमेशा भणकानी की कोशिश करता हूँ मुझे जिप्रनात रष्ट द्रिस्टी पे धाओ उतना ही श्रीदर पे सर, आपको यकीन नहीं हो तो दब द्रिस्टी से पूछ लीजे अपको पोलेGen क्या जानना चाहते, क्या बताओ में अपको, क्या बताओ जालागी हा, भी चोड़के, हूँ, जालागे हा हा… तो इतने दिनों से तुम मुझे फॉलो कर रहे थे और मुझे लगना थे कि कोई और मुझे स्टॉक कर रहे है मेरा पीछा कर रहे है मुझे तरह तरी के मेसेजिस बेच के मुझे परिशान कर रहे है लेकिन ये सब तु कर रहे है लेकिन ये सब तु कर रहे है कर दा दा चुट कार आपाने के लिए कर दा था ठीक है लेकिन अब मैं तुझे के बाप बता रहू हूँ मैं तुझे न तेरे इरादों में ताम्याब नहीं हो नूँगा चाहे कुछ भी होजा है पेपर्स ने बार न तुने देहलूंगा तुझे मैं निमेश अचाहता दोनों अनल Tamil कहाने सोथा लेकिन जब शीदर का फोन हूआ तब निमेश अचाहता कमारे साल थे राजेश भी अमारी कस्तेड्यमे था तो फिर वो कौन होगा जिसने शीदर का फोन क्या होगा सार दुरिष्टी, शाहिद वो भी शामिल हो इसे थी? सर, आपको गलत पैमें हुई है. शीदर का फोन मेरे पास क्यों होगा? पर तुम यह तो मान रही हो, कि तुम शीदर को पसंद करती थी? सर, मैं पसंद करती थी शीदर को, लिकिन सर्फ ऐसा दोस्त, उससे मेरा अफैर नहीं चल रहा था. लेकिन निमेश तो कह रहा है कि सार्थक तुम पर और शीदर पे शक करता था? सर, सार्थक का मुझे पर विश्वास था, यह ट्रस्टेड मी लाइक है नहीं थे? सर, मैं सिर्फ बोल रहे हैं जो मुझे लगता है. सर, शीदर के कॉलिकोर्ट चेक किये मैंने. द्रिश्टी के लावा, शीदर की रंजीता नम की लड़की के साथ भी काफी बाते होती थी. कौन है रंजीता? उसके अंडरकाम कटी थी. शीदर और रंजीता काओ के चक्कर अफेर वेगरा? अफेर का तो कोई हिंट नहीं मिला है. बस यतना बता चला है कि शीदर के बाद उसकी पोस्ट की सबसे बड़ी दावेदार थी है. सर, शीदर और मैं सिर्फ कलीक से हमारा कोई अफेर नहीं चल रहा था. कॉल रिकोर्ट चेक किया हमने तुम्हारे. अफिस के बाद जब जब तुम शीरदर को फोन करती थी, उसके बाद राठोर तुम्हें फोन करता था. क्या चल रहता है? देखो कुछ भी चिपाना मत हमसे. मालूम है हमें, राठोर के साथ तुम्हारा होटल में आना जाना था और जब जब तुम उसके साथ होटल में आती जाती थी, उसके बाद शीरदर को फोन करती थी, क्या किचली पकरी थी है? सब, मैंने जो किया वो राठोर के कहने पे किया. क्या रवारा था Rathor तुम से? सर्व Rathor ने Shrider के आप को अपना बना के प्रेजन किया था इसलिए Shrider उसे धंकी दे राथ है कैसे दंकी? सर्व Rathor से भदला लेना चाहता था और Rathor मुझे भी उस करना चाहता था मतलब? किस तरह से तुम्हें यूज़ करना चाहता था? सर वो चाहता था कि मैं ये पता लगाओ कि राथोर को लेके श्रीदर के दिमाग में क्या चल रहा है इसलिए मैं उससे बात करती थी श्रीदर तुम राथोर को इग्नॉर करो इसे में तुम्हारी भलाई है नहीं मैं इग्नॉर नहीं करूँगा उसको उससे बदला लूगा मैं और अगर तुम मेरा साथ दोगी तो तुमारा बदला भी बूरा हो जाएगा देखो श्रीदर तुम मुझे इन सब चीजों में मत घंशी लो प्लीज क्यों? उसे डर रही हो यह उससे बचा रही हो तुम? मैं उस कमीने को क्यों बचाओगी तुम करने क्या वाले हो? कल मिलो मुझे मिल के बताता हूँ तुम्हे ठीक है मेरे इस सामने मुझे कमीने बोल रहे थी उसे शक नहीं होना चाहे था ना? सर, मैंने अपनी मर्जी से यह सब नहीं किया मेरी तेरा ओफिस की कई लड़किया राथोड से तंग आ गई है जब मैं शरीदर राथोड के किलाफ क्या करने वाला था? रंजीता, वो एप मैंने डिजाइन की थी प्रूफ है मेरे पास और मैं वो सारे प्रूफ कंपनी की हाई अथोरिटिस को जाके दिखाने वाला हूँ तुम्ही साथ चलना मेरे और अजराथोड ने जो भी तुमारे साथ की है ना, सब बताना वहाँ पर पर शरीदर, अगर इससे कई कुछ हो गया तो कुछ नहीं होगा रंजीता, मैं हो ना तुमारे साथ लेकिन शरीदर को किसी से मिलने का मौका ही नहीं मिला क्योंकि कंपनी के सारे में परसन आउट ओफ इंडिया गये थे अर ये बात तुमने राठोड को बता दी नहीं सर्व, मैंने राठोड को कुछ नहीं बताया पतानी उसे कहां से भनक लग गई लेकिन अगर शरीदर ऐसा कर देता तो राठोड का करियर खतम हो जाता था Guys, ये रंजीता भी तक आई यू नहीं है फोन भी ने उठा रही है Yes Sir Sir Sir, ये सब अपक अचरें अरूर किसुए I think there's a missus standing Sir, मेरे Express Sir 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 Sir, मांगता है, मैंने शरीदर क्या आपको अपना बना के present किया था लेकिन मैंने उसको मुर्डर नहीं किया No Sถुश्र ये नहीं Raja Jitha और ओफिस के और भी लड़ीकों को ब्लैक मेल कर रहा था तू शिदर तरी पोल खोलने वाला था तो खतम कर दिया उसको नहीं सर्थ, सच में सर्थ, मैंने ऐसे कुछ नहीं किया सर्थ ऐसे नहीं हुख लेगा है कुटस राजेश, निमेश, सार्थक, द्रिष्टी और रंजीता के बाद राठोड भी एक प्राइम सस्पेक्ट था लेकिन श्रीधर का फोन बार बार आउन करने वाला कौन होगा फिलहाल इसका पता नहीं लग पाया था लेकिन पुलिस को लग रहा था कि ये सब कुछ उन्हें असल मुझरिम से भटकाने की कोई चाल है पुलिस इस केस को नतीजा देने के लिए श्रीधर से जुड़ी बारीग से बारीग बात पता कर रही थी लाश पर मिले शॉपिंग बैक से भी कोई क्लू नहीं मिल रहा था और ये भी पता नहीं चल पा रहा था कि वो डक्टेप्स किसने और कहां से खरीदी होंगी पुलिस को हत्या का मोटिफ समझ में नहीं आ रहा था और इस केस की अगली जानकारी इसे और उल्चा देने वाली थी सर, श्रीधर का जिस तरह से मड़र हुआ वो एक विदेशी भाषा की टेलिविजन सीरीज से इंस्पारेड है क्या? जी यह सर यह देखें इस टेलिविजन सीरीज में बिलकुल ऐसा ही मड़र सीक्वेंस है समझ में नहीं रहे सर इसा कौन हो सकता है जिसने श्रीधर को इस तरह से मारने के लिए इतना देख लगा है उनके बीच चाहे जितने भी हो फासले वो मिल ही जाते हैं जो एक दूसरे का नसीब होते है इसलिए मुझसे भागो मत करीब आजाओ फासले मिटाने के लिए उसने तु बहुत बोल डेती है ना यह दिखो मेरी आवाज है क्या ही तुम्हारी आवाज निए तो फिर किसी और की आवाज से रिकॉर्ड करके दे जाओगा तुमने अच्छा तु बहुत समझदार बंती है अपने आपको मुझे अच्छे से बता है तु डबल गेम खेल रही है डबल गेम तुम खेल रहा है महिंद और अब में बर्दास्ट नहीं कर सकती नहीं कर सकती बर्दास्ट क्या है यह हैं यह देविका तेभी कारा चीए नो तुमें मुझे, तुम्त कारा चीए ना, मार तो मुझे, मारो, मार तो मुझे अहटना सब मैंने नहीं देखिए वो टेलिविजन सिरीज था, वो सार्तक को ये फोरें लेंगवेज की फिम देखने का बड़ा शोग है खुद को बचाने के लिए बार-बार सार्तक का नाम ले रहा है, ये राजेश मी विला है हो ना तरे साथ और विलास मी, विलास से तूने और राजेश मी मिलवाय था ना शिरीधर को मैं पॉ 드ictions को बताता हो सर, डे करता है सर, ये रहा है इस्रीधर को घर करिदने की पैसे निमेश के कहने पर मैं गाने विलास से बिलवाया था सर विलास ने शिरीधर को 10 ख लूब ये ब्याश पे दिये थे हाँ सर लेकिन वो चुका नहीं पा राए था उसके बाद विलास ने उसके साथ क्या किया सर? मुझे नहीं बता सर मेडम सच ही कि मैंस श्रीधर को दस लाख लूप दिये थे लेकिन उसे मारकर मेरे पैसे थोड़ी सा पापस मिलते हैं वाली थे निमेश, राजेश और विलास के अलावा राठोड, दृष्टी, रंजीता और सार्थक पुलिस सब को खंगाल रही थी ये जानना चाहती थी कि उन में से किस किस ने वो टेलिविजन सीरीज देखी होगी शीधर के दोस्तों ने अब से चूट कहा है जोगर यह आता तो हमें बताता जरूर शीरधरियां एक महीना पेले भी आया था ये बाद आपने अमसे कहा बता ही और जब एक महीना पेले शीरधरियां आया था तो बहुत कुछ ऐसा हुआ था जो एक माह होने के नाते आपको अब हमें बता दिना चाहिए था लेकिन अपने हमें नहीं बताया सर आप खलत समझ रहे हैं ठीक है आप में सही समझा दीजिए जब एक महीना पेले शीरधर ना आया था तो क्या हुआ था अ पापा, मैंने आपको कितनी बात सम्झाया कि आप चाचा में भरता मत कीजिए। आप है कि समझने को तयार नहीं है। बेटा, तुम्हारे चाचा का घर किर्वी रखा हुआ है। और उन्हें अपनी बेटी की शादे भी करवाली है। ऐसे में अगर हम उनकी मिदद नहीं करेंगे तो कौन करेगा। अम्मा, वो अपनी खुद की जमीन तो जुए और दारू में गवाज चुके हैं। और वो पापा की जमीन की पीशे पढ़ें। वो कुछ भी बोलके जाते हैं पापा, फरुसा कर लेते हैं। देगर इस बार में चाचा को समझागे जाओंगा, कि वो आप दोनों चे दूर रहें। शीदर शुरू से यह अपने चाचा को नहीं बसंद करता था। और और उस दिन भी उन दोनों में छगडा हुआ था। तू भी आपको शीदर के चाचा पेशक नहीं है। नहीं सर, वो ऐसा नहीं कर सेते। सर कैसी बात कर रहे हैं। शीदर मेरे बेटे के जैसा था। लेकिन उस वक्त तो वो आपको मारने पर भी उतारूँ हो गया था। चाचा जी! चाचा जी, अगर आप में थोड़ी भी शरम भागी है ना, तो अभी के अभी मेरे बाबा के पैसे वाबस किजी आप। हाँ तो उधार के नाम पे लिया है हमने भाई साप से, और जब होंगे तब लोटा दूगा। चाचा जी, यह नोटंगी, बंद कीजी आप! सब जानता हूं मैं, ऐसे मीटे हैं बन-बन के, कितने पैसे निगल चुक हैं आप! पैचे तो वापस में लेकर ही जाओ! Sridhar! Sridhar! रुक जा, Sridhar! हडिये मिचे! तर माना, Sridhar गरम सुवाओ का था, और उसका वयभार मुझे भी पसंद नहीं था! लेकिन आप जैसे सोच रहे हैं, वैसे मैंने कुछ नहीं की है! कौन हो सकता है वो जिसने इतना परफेक्ट मटर किया, कि अभी था कम कोई क्लूई नहीं दून भाए? सर! सर, शीदर का मोबाइल फिर से उंग हुआ है, उसी एरिया में जहां पहले उंग हुआ था! वो जो कोई भी है, इस वार बजना नी चाहेगी! सर! यही एरिया शो हो रहा है, जहां शीदर का पून एक्टिविट है! है बटा, इधा! बाग क्यो रहा है? है? नाम के इतरा? और यह, यह मोबाइल किसने दिया तुझे? कहां से बिला? मुझे यह किसने ने दिया, मुझे तो यह गिरा हुआ मिला था इस मोबाइल के साथ एक लैप टॉप भी वहां पड़ा था गर कहा है तेरा? गर में किसी को ने बतल मैं तो इसे शुपके गेम के निकले अन करता था लेकिन यह लोग है और इस कहलोग खुलता ही नहीं लैप्टॉप कहा है? चल दिखा हमें सर जेस एरिया से उस बच्चे को शीदर का लैप्टॉप और मॉबाइल मिला था उसी एरिया से शीदर की लाश मिली था हो सकता है वो बच्चा किसी के कहने पर जूट बोल रहा? नहीं सर फिलाल ऐसा कुछ मिला नहीं लेकिन मैं चेक कर रही हूं शीदर के लैटॉप और मॉबाइल में कुछ मिला? लैटॉप तो चेकर रहा है सर लेकिन मुबाइल में कुछ मिला है यह देखे कि मुबाइल की होम स्क्रीन पे एक लड़की का फोटो है मुबाइल में एक मैसेजिंग और कॉलिंग अब भी है जिसमें मरियम नाम से एक आईडी है जो इस लड़की से जोड़ी भी लग रही है आईडी के प्रोफाइली स्टेटस में इसी लड़की का फोटास है मरियम पता करो कोन है यह लड़की अब मेरे पीछे आने की गलती मत करना समझे जी सर यह मेरी आईडी नहीं है मैं इसको यूज ही नहीं करती लेकिन देविका जिस कॉल सेंटर में तुम काम करती हो वहाँ पर कस्टुमर से बात करने के लिए तुम्हें नाम दिया गया है मरियम मरियम नाम की आईडी है फोटो हैस में तुबारा शीदर के फोन में तुम्हाँ फोटो है लेकिन सर मैं किसी शीदर को नहीं जानती हा लेकिन काफी टाइम सी कोई तो मुझे तरे तरे के गिव्ट्स दे के परिशान कर रहा था सर इनवाक्ट उसने मुझे कई सारे पेंडराई सी उहेजे थे जिसमें मेरे ही फोटोस थे सर मैं आपको दिखाती हूँ यह देखे सर उनके बीच चाहे जितने भी हो फासले वो मिल ही जाते हैं जो दूसरे का नसीब होते हैं इसलिए मुझे भागो मत सर मैं खुद तंग आ गई थी सबसे इन फाक इसी बज़े से मेरे और मेरे हस्बेंट की बीच में जगड़ा हो रहा था ज़िए सही बोले ज़िए सर में इससे काफी परिशान थी क्याई ऐसा थो नहीं है कि परिशानी जड़सी घटा थी इसी बज़े से ख़डम कर दिया श्रीथा सर ऐसा कुछ नहीं है आप आप गलत सूथ आप भूलो सर शीदर के लेपटोप में भी कुछ मिला है सर शीदर के लेपटोप में शीदर की इमेल आडी का पासवर्ट डिपोल्स सेटिंग पर था सर मेल आडी पर क्लिक करते ही मेल बोक्स ओपन हो गया सर यह, हम पर लगातारव कोई ऐसे मेल्स कर रहा था जो शक करने जैसे हैं सर शीदर नेफ का लास मेल इसी मेल आडी पिकिया था प्ता कुर रही आडी कॉन यूज कर रहा है जो भी आडी यूज कर रहा था वो भी शीरिदर के मडर के लिए जिम्मेदार हो सकता है तो आप है वो जिने शृदर मेल किया करता था तो कब से जलता था ये सब शृदर के साथ? हेलो मेरी बात शृदर राओ से हो रही है? अजी आप कौन? सर फीवीडी बैंक की तरफ से आपको क्रेडिर का ओफर है क्या आप इंटरस्टेड है? तब पहली बार मैन और शृदर ने एक दूसरे से बात की थी शृदर ने काफी देर बात करने के बाद मुझे अगले दिन प्रसे कॉल करने के लिए का सर कल आपसे बात हुई थी आप क्रेडिट कार्ड लेने में इंटरस्टेड है न? जी क्योंकि आपकी आवाज बहुत प्यारी है क्या कहा सर नहीं, कुछ नहीं अच्छा आप आप मुझे कल फिर फोन कीजेगा न अगले दिन भी हमारी काफी दिर तक बात हुई फिर उसना अचानक से बुला की थीक है मैं आपका एकार ले लेता हूँ लेकिन आपको भी मेरे एक शर्ट माननी पड़ेगी कैसी शर्ट सर आपको मुझे दोस्ती करनी पड़ेगी सर पहले तो मुझे बहुत अचीब लगा लेकिन श्रीधर से बात करने के बाद मुझे उससे बात करना बहुत अच्छा लगने लगा और उससे बात करने के लिए तुमने मरियम नाम की फेक आइडी बनाई देविका तुमारे कॉल सेंटर में काम करती थी श्रीधर से बात करने के लिए तुमने देविका के कॉलिग नेम का इस्तमाल किया मरियम Sir, उससे अपनी असली पेचान से बात करने से डर रही थी मैं मुझे विल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि हम दोनों एक दुसरे से बात करते करते इतना क्लोज आ जाएंगे एक दुसरे को इतना समझने लगे हम दोनों एक दुसरे से हर बात शेयर करते थे उसके बाद श्रेदर ने मुझे शादी के लिए प्रपोस कर दिया और उससे मिलने के जिद करने लगा Marilyn, प्लीज मना मत करो तुम संधनी सकती हो, मैं तुमसे मिलने के लिए कि इतना बेचैन हो रहा हूं हर्भी तुमसे नहीं मिल सकती हो मिल नहीं सकती हो तो कम से कम अपने फोटो तो शेयर कर सकती हो सर मैं पाकी लड़कियों जैसे सुंदर नहीं दिखती इसलिए मुझे डर था कि वो मुझे देखेगा तो मुझे रिजेक्ट करतेगा इसलिए तुमने देविका के फोटो उसको बेज दे सर देविका की फोटो देखती उसने मुझसे शादी करने के लिए कहा मुझे लगा कि मुझे ये सब यही रोग देना चाहिए इसलिए मैंने उसको बोल दिया शीदर, मेरे बाबा मेरी शादी कहीं और ताय कर रहे तो तुम उन्हे मना क्यों नहीं कर देती हो और भाग चलो मेरे साथ देखो, मैं तुम्हे बाने के लिए कुछ भी कर सकता हूँ मैंने उसका फोन कट कर दिया और कभी उससे बात नहीं की तिकिन उलगातार मुझे इमेल्स बेश दा रहा फिर भी मैंने उसकी मेल्स का कुछ रप्लाइ नहीं किया लिकेन उसने हमारे कॉल सेंटर का पता लगा लिया था और वो देविका को अपनी मरियम समझ कर वो सारी चीजे भेज़ने लगा देखे, अरे तोन मेरी गल्ती की वज़े से देविका की मैरेड लाइफ में बहुत इस्टुबंस क्रीट होगी उसका हस्बन उसके शक्त करने लगा यहां तक कि वो मुझ से और हुमारे बाकी कलिक से इन डिरेक्ट ली आपर पूश्टाश करने लगा उसका कहीं और अफैर है कि यह कहानी बंद करो जाकरती सीदा सीदे मुद्दे पहो श्रीधर से अपनी बात्चीत बढ़ाने के बीचे तुमारा असल मकसद क्या था सा मेरा कोई गलत मकसद नहीं था मेरा बस यह रूप यही मेरी बतनसीबी है लेकिन मुझे नहीं पता था कि उसको इतना बड़ा स्टेप ले लेका सर मैंने चेक किया लेकिन ऐसा कुछ मिला नहीं जिससे लगी कि लड़की श्रीधर से कभी मिली होगी लेकिन सर जिस एलीव जन सीरी से वो क्राइम सीन इंस्पारड है उसकी डीवडी श्रीधर की रैक में मिली डीवडीज में भी थी श्रीधर ने अपने आखरी मेल में उस लड़की के लिए लिखा था अब मैं तुम्हे कभी परेशान नहीं कर पाऊंगा मरियम खुछ रहना मैं जो करने जा रहा हूं उससे कभी तुम्हे कोई आच नहीं आएगी और श्रीधर के बाद के मेल पढ़ने में ऐसा लगता है कि जैसे चागरती के अवाइट करने के बाद वो तूट गया था डिप्रेशन में आ गया था और इसी बज़े से श्रायद आप कहा रहे हैं सुसाइड? पॉसेबल है सब कुछ एग्जमाइन करने के बाद तो यही लग रहा है कि श्रीधर डिप्रेशन में चला गया था हो सकता है यह सिलिपिंग पिल्स, टेप, पॉलिबैक्स उसने खुद खरी दे हूँ और डिप्रेशन की वज़े से हुई यह कदम उठा गया लगे सार, अपने आपको इस तरह से मारना प्रेटिकली पॉसेबल है क्या? मनिश, एक बार क्राइम सीन रिकरेक्ट करकर देखते हैं मनिश, इस उबर नहीं उपा रहा है ठीक है, उसका विशायद यहीं तक था मनिश, बीच में कभी भी तुम्हें ऐसा लगए कि तुम्हें सांस लेने दिक्कत हो रहे है बीच में छोड़ देना, हम दुबारा ट्राइ करेंगे ओके सब निकालण तुम्टीक मनिश तुम्टीक मनिश पॉसिबले सार, एक्दम पॉसिबले मतब शिरिधर ने अपने आत्मत्या को मडर करूद दिया ताकि जागरिती पे कोई आचना है इस सब के लिए उसे जिम्मेदान अठाना जाए आखिरकार पुलिस ने इस केस को सुसाइट की थोरी दी लेकिन फिर भी पुलिस द्वारा जागरिती पर अबेट्मेंट अफ सुसाइट के चार्जेज लगाए गए है पर ये सवाल भी कम हैरान करने वाला नहीं है कि इतना हताशा भरा कदम उठाने से पहले सीधर ने अपने माता-पिता के बारे में क्यों नहीं सोचा हम सब अपनी जिंदगी में फेलियर्स का सामना करते हैं लेकिन फेलियर्स भी तो हमें आगे बढ़ने की सीख दे सकते हैं माना कि सपने बुनना इंसानी फितरत है लेकिन जीवन की वास्तविक्ता को स्वीकार करना भी बहुत जरूरी है सचाई से भागने की बजाए उससे लड़कर ही हमारा संखर सफल हो सकता अब मैं आनूप सोनी आपसे विदा लेता हूँ फिर मुलाकात होगी क्राइम पिट्रोल सतर्क के ब्लैक हेडलाइन जध्याय में एक और नए केस के साथ और याद रखें क्राइम और आपके बीच में सिर्फ इतना फर्क है कि आप कितने सतर्क है सतर्क रहें सुरक्षित रहें जैहन